बात करते हैं आज के बाजार के। हफ्ते के आखिरी दिन बाजार ने रिकवरी की कोशिश की, लेकिन बाजार बंद होने तक ये टिक नहीं पाई। नतीजा, बाजार लगातार छठे दिन गिरावट के साथ बंद हुआ। दिन भर बाजार में कैसी रही हलचल, बता रही है हमारी सहयोगी प्रियंका उप्पल आनंद।
बिल्कुल, देखिए आज बाजार में आपको जब सुबह ओपनिंग ट्रेड्स देखने को मिले तो उसके हिसाब से आपको लग रहा था कि शायद दिन भर मोमेंटम सस्टेन कर सकता है, लेकिन जिस तरह से during the course of the day आपने एक्शन देखा और रिएक्शन भी देखा because of the news flow और because of the results. SBI का रिजल्ट आया जब 2 बजे के बाद, उसके बाद हमने थोड़ा सा सेंटिमेंट बिगड़ते हुए देखा, 15,800 के नीचे क्लोज हुआ बाजार। वो एक बड़ा सपोर्ट था, लेकिन सेलेक्टिव बाइंग आपको दिखी है। The silver lining which we should pick is कि यहाँ से शायद काफ़ी ज़्यादा ओवरसोल्ड टेरिटरी में चल गया बाजार और अब शायद यहाँ से एक बाउंस बैक एंटिसिपेट करना चाहिए। सिलेक्टिव पॉकेट्स में, रियल एस्टेट में, मिड कैप, स्मॉल कैप, यहाँ पर आपको बाइंग देखने को मिली है। यहाँ पर भले बैंकिंग स्टॉक्स में कुछ स्टॉक्स पर इम्पैक्ट ज़रूर देखना हो, लेकिन फाइनेंस काउंटर्स आपको फिर भी उनमें मोमेंटम लूज नहीं हुआ। रिलायंस ने आज बाजार को ज़रूर ऊपर की तरफ सहारा दिया था, भले ही थोड़े से गेन्स एरोड हुए बाद में, लेकिन टाटा मोटर्स के नंबर आए, नंबर्स का एक बड़ा इंपैक्ट रहा। टाटा मोटर्स के नंबर्स आए, अच्छे नंबर्स आए, स्ट्रीट ने रिवॉर्ड किया, 10% तक की तेजी भी सिंगल इंटरडे में मूव में दिखाई टाटा मोटर्स के काउंटर ने, और पूरा ऑटो पैक आपको रिवाइव दिखा, आज फार्मा पैक, FMCG में HUL जैसी कंपनियों के नंबर अच्छे, HUL में आपको बढ़त दिखाई दी, वहाँ तेज़ी के साथ काउंटर बंद हुए। अगर गेनर्स की आप बात करें तो आपको Tata Motors, Titan, Hero MotoCorp, Sun Pharma, HUL, इन ये बड़े काउंटर्स हैं जिन्होंने बाजार को सहारा दिया। रिलायंस की तरफ से भी आप बाजार को सपोर्ट मिला। वीक करने वाले काउंटर्स कौन से थे? बैंक्स में SBI, ICICI bank, यहाँ पर आपको थोड़ी सी वीकनेस देखने को मिली। और इनफैक्ट एक स्पेस और था MSCI addition के कारण, मिड कैप काउंटर्स ये थे सारे जहाँ पर एडिशन हुई और उनमें एक बड़े मूव्स आपको दिखाई। टाटा एलेक्सी 15% तक की मूव दिखाई, Adani Power, AU Small Finance Bank, JSPL, यहाँ पर आपको अच्छे मूव्स दिखाई दिए। RBL bank एक अच्छी खासी डेंट पड़ा था बाजार रिजल्ट्स के चलते परसों और उससे एक दिन पहले, कल और परसों, और उसमें आपको एक रिकवरी दिखाई दी। इंडिया बुल्स फाइनेंस में आपको रिकवरी दी, तो काउंटर्स में रिकवरी भी दिखी, मिड कैप में आपको बाइंग दिखी, स्मॉल कैप में आपको सेलेक्टिव बाइंग दिखी। तो एंटिसिपेट किया जा रहा है कि सपोर्ट के भले ही नीचे बाजार बंद हुआ, लेकिन शायद इतना ओवरसोल्ड जोन से शायद यहाँ पर एक बाउंस बैक होना चाहिए अब मार्केट्स के लिए।
डीएसपी म्यूचुअल फंड के एमडी और सीईओ कल्पिन पारेख का कहना है कि मीडियम टर्म में मार्जिन प्रेशर की वजह से बाजार की उम्मीदों पर असर पड़ेगा। साथ ही कई दूसरे फैक्टर्स भी होंगे जिसकी वजह से बाजार में उठापटक जारी रह सकती है।
पिछले 6 महीने से दो बड़े ट्रेंड देखे हैं हमने कि एक बाजू जो अर्निंग्स का रिवाइवल हुआ है इंडिया में, लेकिन मीडियम टर्म में फिर से मार्जिन प्रेशर की वजह से जो एक्सपेक्टेशंस है बाजार के वो थोड़े या Market के वो थोड़े कम हो सकते हैं from an earnings growth point of view. दूसरा, काफी टाइम से नेत्रा में हमने 2 या 3 महीनों से इंडिकेट किया है कि एक वैल्यूएशन डी रेटिंग का साइकिल ये शुरू हुआ है, क्योंकि वैल्यूएशन को सपोर्ट करने के लिए जो कंडीशंस होनी चाहिए या हो रही थी, which is low interest rates world wide and very high liquidity, and same thing in India, ये दोनों कंडीशंस जो है वो टाइट हो रही है पिछले 6 महीने से। तो एक बाजू लिक्विडिटी विड्रॉल हुआ है, आरबीआई ने जो सरप्राइज लिक्विडिटी विड्रॉल अनाउंस किया था सीआरआर हाइक से, और अगले पॉलिसी में भी होने का चांस है। सो जो कंडीशंस है वो ये है कि अर्निंग्स ग्रोथ ऊपर जा रही है लेकिन रन रेट स्लो होगी, वैल्यूएशंस का डी रेटिंग हो रहा है, तो आपको कंपनीज रीजनेबली मॉडरेट वैल्यूएशन पे आ रही है after a long period of time, but the trend still remains volatile with many uncertainties around us.
Abacus asset manager के फाउंडर सुनील सिंघानिया ने हमसे खास बातचीत की। इस बातचीत में उन्होंने कहा कि बाजार ज़्यादातर नेगेटिव चीज़ों को पचा चुका है। क्या उन्होंने निवेशकों को सलाह दी, किन कंपनियों में निवेश करना चाहिए, चलिए देखते हैं।
जो हम बाजार देख रहे हैं वो दूसरी तरफ थोड़ा सा एक्सेस की तरफ जा रहा है। जैसे आपने कहा कि ये 6 महीने से चल रहा था, ये इन्फ्लेशन की वरी, चाइना की वरी, इंटरेस्ट रेट की वरी, और फिर 2-2.5 महीने से यूक्रेन और रशिया की वरी, ये 3 से 6 महीने से चल रहा था। I think market उसको थोड़ा सा लाइटली ले रहा था और एक वो टिपिंग पॉइंट आता है जहां पे है ना फिर वो संभलता नहीं। तो I think जो लास्ट 10-12 दिन में हमने बाजार में देखा, पर्टिकुलरली ग्लोबल Market में और यूएस Market में, I think वो एक टिपिंग सॉर्ट ऑफ पॉइंट था जहां पे जो लोग थोड़े से हिल गए थे, उन्होंने है ना थोड़ा बेचना शुरू किया। ऑब्वियसली फंडामेंटल्स भी डिटोरिएट हुए हैं, इंटरेस्ट रेट और इन्फ्लेशन की फियर बहुत ही लॉजिकल और जायज है, बट मुझे लगता है लास्ट के जो 1-2 दिन में हम जो देख रहे हैं ना, अभी वो जो एक डर है उसका आप बोल सकते हो कि थोड़ा क्लाइमेक्स की तरफ पहुंच रहा है। तो मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि कल से ही बाजार बढ़ना शुरू हो जाएगा, बट I think 80-90% अभी जो कंसर्न है वो Market ऑलरेडी डिस्काउंट कर चुका है। और जैसे जैसे हम आगे जाएंगे थोड़ा सा बाजार संभलेगा, I think थोड़ी सी सैनिटी आएगी, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स फिर से ये फायदा उठाएंगे जो भाव गिरे हुए हैं उनका, और at least we are quite optimistic कि बाजार संभल जाएगा।
सुंदरम एएमसी के एमडी सुनील सुब्रमण्यम ने हमसे खास बातचीत की। इस बातचीत में उन्होंने बाजार को लेकर अपने नजरिया बताया। उन्होंने कहा कि banking, financial, capital good sector जो है उसमें उन्हें अभी भी उम्मीद नजर आ रही है।
सेंसिटिविटी आप डोमेस्टिक सेक्टर्स में रखें तो मेरे ख्याल है फर्स्ट सेक्टर जो आता है banking and financial services, right, क्योंकि वो पूरा डोमेस्टिक के संबंधित है, डोमेस्टिक ग्रोथ को फाइनेंस करने वाली बैंक्स और एनबीएफसीज रहते हैं और वेल्थ मैनेजमेंट कंपनीज भी जो पीपल के पास सरप्लस है, ये जो एसआईपी की फ्लो आते हैं डिस्ट्रीब्यूशन हाउसेस के थ्रू, बैंक्स के थ्रू, ये सब एक फाइनेंशियल सर्विसेज सेक्टर को एक स्ट्रेंथ देती है। तो मैं कहूंगा कि sectorally banking and financial services में आप अगर एलोकेशन दे तो वो अच्छा होगा क्योंकि डोमेस्टिक इकोनॉमी से जुड़ित है। सेकंड होगी कैपेक्स। अभी आप देख रहे हैं कि डोमेस्टिक कैपेसिटी यूटिलाइजेशन भी लॉन्ग टर्म एवरेज का 72% के लेवल पे पहुंच गई है। प्राइवेट सेक्टर कैपेक्स भी स्ट्रॉन्ग ग्रोथ पाथ पे दिख रहा है, गवर्नमेंट के भी इंफ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट है। तो overall capital goods related sectors या जैसे cement, steel, building material, capital goods, EPC contractors, real estate, housing, ये सब डोमेस्टिक ओरिएंटेड सेक्टर्स है जहां पे बहुत पॉजिटिव रिटर्न्स मिल सकती है। शॉर्ट टर्म में वॉलेटिलिटी होगी मगर मीडियम टर्म में जरूर उनके अर्निंग्स और ऑर्डर बुक कैचअप करेंगे विद the expectations.
SBI ने अपनी चौथी तिमाही के नतीजे पेश कर दिए हैं। नतीजे मिले जुले रहे, मुनाफा अनुमान से कम रहा, लेकिन एसेट क्वालिटी में सुधार हुआ है। नतीजों पर एसबीआई के चेयरमैन दिनेश कुमार खारा से खास बातचीत की हमारे सीनियर एडिटर अजय शर्मा ने।
स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के फोर्थ क्वार्टर रिजल्ट्स काफ़ी अनुमान से अच्छे रहे। इनफैक्ट बाजार शुरुआत से ही एक एलिवेटेड एस्टिमेट्स लेके चल रहा था। एसबीआई के चलते लोगों के अनुमान ऊंचे ही होते हैं, लेकिन एसेट क्वालिटी पे काफ़ी अच्छा प्रदर्शन रहा। हमारे साथ मिस्टर खारा, चेयरमैन एसबीआई के, जुड़ रहे हैं इंटरनल्स पे बात करने के लिए। खारा साहब, लगातार कई क्वार्टर्स से अगर हम एक लंबा ट्रेंड देखें तो एसबीआई अपनी एसेट क्वालिटी को काफ़ी कंट्रोल करके चल रहा है। अगर आप इस क्वार्टर बता सकें, काफ़ी स्टेबल एसेट क्वालिटी है, not only performance के बारे में बट उसके अलावा ट्रेंड्स के बारे में भी एसेट क्वालिटी है। क्या चीज़ें वाकई का अंडर कंट्रोल है, कोई नेस्टी सरप्राइजेस के उम्मीद नहीं है आगे चलते हुए?
इस विषय में मैं ये कहना चाहूँगा कि हमारी तरफ से कोशिश है कि अगर हम कोई भी अगर स्ट्रेस देखते हैं तो उसको समय से पहले उसके लिए पूरा प्रोविज़न कर देते हैं, जिससे कि हमारी बैलेंस शीट किसी भी फ्यूचर शॉक से इंसुलेटेड रहे। ये हमारी एक फ़िलासफ़ी है जिसको हम प्रैक्टिस कर रहे हैं पिछले गत वर्षों से, और यही एक कारण है कि आपको जो एसेट क्वालिटी एकदम से बरकरार दिखाई दे रही है, उसका मेन कारण यही है। बाकी रिटेल में जो है अंडरराइटिंग में हमारा जो प्रोसेस है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। सिमिलरली कॉर्पोरेट का अंडरराइटिंग में भी हमने काफ़ी प्रोसेसेस में इम्प्रूवमेंट किए हैं। उसके चलते हमारी बुक जो है काफ़ी अच्छी बुक बिल्डअप हो रही है, और अगर कहीं कोई स्ट्रेस दिखाई भी देता है तो उसके लिए हम टाइमली प्रोविज़न कर देते हैं, जो कि जो है बैंक के हित में है, बैंक की बैलेंस शीट के हित में है, बैंक के सभी स्टेक होल्डर्स के हित में है।
लेंडिंग ग्रोथ की बात करते हैं खारा साहब, आपने पहले रिटेल एंड की बात करते हैं क्योंकि वहां पे काफ़ी बॉइंट मोमेंटम दिख रहा है। अगर home loan, auto loan, personal loan, अगर पहले लेंडिंग बुक के बारे में बात करें, किस तरह का प्रदर्शन रहा और किस तरह के ट्रेंड्स आप देखते हैं वहाँ पे?
देखिए, हमारा रिटेल बुक जो है तकरीबन 16% के कागर में पिछले 3 साल से ग्रो कर रहा है और अभी भी जो है उसी तरह का ट्रेंड हमें देखने को मिल रहा है। आशा करते हैं कि आने वाले दिनों में भी इसी तरह का ट्रेंड देखने को मिलेगा। इसके अलावा पिछले 2 क्वार्टर से हमें कॉर्पोरेट बुक में भी ग्रोथ दिखाई दे रही है और जिस तरह का अभी अनयूटिलाइज वर्किंग कैपिटल लिमिट्स हैं या अनयूटिलाइज टर्म लोन लिमिट्स हैं, तो उसके देखते और साथ ही साथ जो पाइपलाइन दिखाई दे रही है कॉर्पोरेट में भी आने वाले दिनों में अच्छी ग्रोथ की आशा करते हैं। सिमिलरली एसएमई में भी हमें आशा है कि आने वाले दिनों में हमें अच्छी ग्रोथ देखने को मिलेगी।
जी कारा साहब, अब कॉर्पोरेट लोन की बात करते हैं। हमने 2-3 महीने से जो डेटा आता है वो दिखा रहा है कि क्रेडिट ग्रोथ 8% के ऊपर धीरे धीरे बढ़ रही है सिस्टम में। आपकी कॉर्पोरेट ग्रोथ कैसी रही, ट्रेंड कर रही है, इस क्वार्टर कैसी रही और ट्रेंड किस तरफ बैठता हुआ नजर आ रहा है?
इस क्वार्टर में हमारी कॉर्पोरेट की ग्रोथ जो है तकरीबन 7% के करीब थी और हमें आशा है कि हमारा ट्रेंड जैसे हमारा 11% का एवरेज ग्रोथ आया है पूरे साल भर की क्रेडिट ग्रोथ का, तो मेरे को पूरी आशा है कि आने वाले दिनों में जैसे जैसे कैपेसिटी यूटिलाइजेशन इकोनॉमी में इम्प्रूव होगा तो वर्किंग कैपिटल का अवेलमेंट भी इम्प्रूव होगा और साथ ही साथ इन्वेस्टमेंट डिमांड भी कुछ जो है देखने को मिलेगी। उसके चलते हमें पूरी आशा है कि जो है कॉर्पोरेट की ग्रोथ भी अच्छी आएगी। और अक्सर हमने देखा है कि नॉर्मली जो भी जीडीपी ग्रोथ रहता है, स्टेट बैंक का ग्रोथ उससे तकरीबन 1% अधिक रहता है। तो अगर देखें कि अभी 7.8% की ग्रोथ की बात जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा की जा रही है, आरबीआई द्वारा 7.2% की ग्रोथ की बात की जा रही है, तो हमें आशा है कि हमारी कॉर्पोरेट ग्रोथ जो है तकरीबन 8 से 9% की ग्रोथ हमें देखने को मिलेगी।
अभी अपना लोन बुक का ब्रेकअप कैसा आपको दिख रहा है इस लेटेस्ट क्वार्टरली नंबर्स के साथ? और अगर हम थोड़ी लंबी पिक्चर देखें, 203 साल का अगर हम व्यू लेके देखें, तो आपको किस तरह का लोन बुक ब्रेकअप नजर आता है रिटेल वर्सेस कॉर्पोरेट लोन्स का?
ऐसा है कि रिटेल हमारा जो है प्योर प्ले रिटेल जो है वो तकरीबन 10 लाख करोड़ क्रॉस कर गया है और उसके अलावा जो है कॉर्पोरेट बुक हमारा तकरीबन 8 लाख करोड़ से ऊपर था। सिमिलरली इंटरनेशनल बुक तकरीबन 4 लाख करोड़ का था। एग्री और एसएमई मिलाकर भी तकरीबन 5 लाख करोड़। तो ये हमारा ब्रेकअप था। आने वाले दिनों में मेरे को लगता है कि ट्रेंड तकरीबन इसी तरह से चलेगा।
जी, SME और एग्री के बारे में एक बात कर लेते हैं, क्योंकि अब कल IMD ने बोला कि अर्ली मानसून आएंगे, आज स्काईमेट ने भी बोला कि 26 मई को केरला हिट कर जाएंगे, फिर रेस्ट ऑफ the days की तरफ एडवांस करेंगे। एक व्यू लेना चाहता हूं कि इस बार अगर हाई प्रोबेबिलिटी है एक ठीक ठाक मानसून की, तो आपको agri side of your business जो है वो कैसा यूजुअली पेश आता है? अगर हम प्योर एग्री लें और उसके अलाइड के साथ में लें तो काफ़ी एक तरह से रिफ्लेक्शन होता है agri side of the economy का, तो आपका क्या व्यू है इस पर?
अगर ऐसा रहेगा तो मेरी आशा है कि rural economy should look even better as compare to what we have seen.
जी, एक आखिरी सवाल पूछूंगा मैं आपसे, वो है आपकी बहुत सारी सब्सिडीज हैं, वो भी बहुत हेल्दी परफॉर्म कर रही हैं, तो फी बेस्ड और सब्सिडी का कंट्रीब्यूशन ओवरऑल आपके बिजनेस में कैसा रहा, इससे भी कुछ अगर हमसे शेयर कर सकें।
सब्सिडीज़ का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है। हमारी अक्सर ये सब्सिडीज़ जो हैं अपनी लीग टेबल में नंबर 1 पोजीशन एंजॉय करती हैं और ये अपने स्टेक होल्डर्स के अलावा, अपने शेयर होल्डर्स के अलावा हमारे स्टेट बैंक के शेयर होल्डर्स के लिए भी ये वैल्यू क्रिएट कर रही हैं। बाकी हमारे कस्टमर्स के लिए ये बहुत ही अच्छे प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करती हैं, जिससे कि हम अपने कस्टमर्स को सब तरह की सुविधाएं उपलब्ध करवा सकते हैं।
All right Mister Khara, thank you very much for your time. हमसे ET now swadesh से बात करने के लिए धन्यवाद।
आयशर मोटर्स ने आज अपनी चौथी तिमाही के नतीजे पेश कर दिए। 16% मुनाफे के साथ कंपनी का सालाना मुनाफा 610 करोड़ रुपए हो गया। नतीजों के बारे में और ज़्यादा जानकारी देने के लिए जुड़ गई हैं हमारी सहयोगी सृष्टि शर्मा।
तो इस बार आयशा मोटर्स के नतीजे काफ़ी अच्छे देखने को मिले हैं। कंपनी ने किसी भी पैमाने पे फ़िलहाल निराश नहीं किया है, क्योंकि हम देखें तो अनुमान के एकदम मुताबिक नतीजे आए हैं और मार्जिन के फ्रंट पे थोड़े से बेहतर ही नतीजे आने को मिले हैं। 23% हम अनुमान लगा रहे थे, वो बढ़कर अब 23.7% हो गए हैं और ये एक जंप देखने को मिला है 21.5% मार्जिन जो कंपनी ने same quarter last year report किए थे। आपको याद होगा कि कंपनी कई समय से प्राइस हाइक्स ले रही थी। साल दर साल देखिए तो इनके रॉयल एनफील्ड के जो प्राइस हाइक्स थे वो 20% पे थे एवरेज सेलिंग प्राइस हाइक। ये नंबर और ये इजाफे ने काफ़ी सपोर्ट किया है कंपनी के नंबर्स को, क्योंकि वॉल्यूम्स पे थोड़ा सा असर ज़रूर देखने को मिला था चिप शॉर्टेज की दिक्कतों के चलते, पर इनके VECV segment का भी कंपनी को काफ़ी सहारा था और ये सारे फैक्टर्स जो हैं कंपनी के अर्निंग्स को सपोर्ट करते हुए नजर आए हैं। इनकी कुल आय देखें तो वहाँ पे करीब 9% की बढ़त देखने को मिली है। 3193.3 करोड़ पे इन्होंने अपनी आय घोषित की है। वहीं इनके मुनाफे का फिगर 610 करोड़ पे आता हुआ हमें दिखा है। वहीं EBITDA 757 करोड़ का कंपनी ने दर्ज किया है, जो कि साल दर साल 19% की बढ़त देखने को मिली है। तो आयशा मोटर्स, जहां पे हम देख रहे हैं कि कई सारी कंपनीज जो हैं मार्जिन प्रेशर से जूझ रही हैं, ऐसे समय में भी कंपनी ने साल दर साल अपने मार्जिन बढ़ाए हैं, तो नतीजे अच्छे आए हैं आयशा मोटर्स के।
एलन मस्क ने फिलहाल 44 बिलियन डॉलर के ट्विटर डील को रोक दिया है। एलन मस्क ने खुद ट्वीट करके ये जानकारी दी। एलन मस्क ने ये फैसला स्पैम और फेक यूजर्स की जानकारी को लेकर किया है। एलन मस्क के इस ट्वीट के बाद ट्विटर का स्टॉक प्री मार्केट ट्रेडिंग में करीब 20% लुढ़क गया। ट्विटर ने करीब महीना भर पहले बताया था कि साल की पहली तिमाही में उसके रोजाना मोनेटाइज्ड यूजर्स में स्पैम और फेक यूजर्स 5% से कम हैं। इंटरनेशनल Market में क्रूड की कीमतों में उतार चढ़ाव के बावजूद OMCs ने 36 दिनों से पेट्रोल डीजल के दाम नहीं बढ़ाए हैं। ऐसे में तेल कंपनियों के ऊपर कीमतें बढ़ाने का दबाव है। इसी मुद्दे पर देखिए हमारा स्पेशल सेगमेंट।
नमस्कार, आप देख रहे हैं स्वदेश विशेष। मैं हूं उत्कर्ष चतुर्वेदी। आज क्या है विशेष? विशेष ये है कि पेट्रोल डीजल की कंपनियां अब मांग कर रही हैं कि दाम बढ़ाए जाएं। पिछले साल 5 राज्यों के चुनाव हुए तो पेट्रोल और डीजल के दाम 137 दिनों तक नहीं बढ़े थे, लेकिन अभी ना तो चुनाव है और ना अगले कुछ महीनों तक इसके आसार दिखते हैं। तो फिर क्यों बीते 36 दिनों से पेट्रोल डीजल के दाम नहीं बढ़ाए जा रहे हैं? इसका जवाब है महंगाई, जिसकी आंच अब आम आदमी के साथ साथ सरकार भी महसूस करने लगी है। लेकिन महंगाई रोकने का एक तरीका कि पेट्रोल डीजल के दाम थाम लिए जाएं, सही है या नहीं? क्योंकि कभी ना कभी तो तेल मार्केटिंग कंपनियां दाम बढ़ाएंगी, क्योंकि तेल कंपनियां रोज़ाना करोड़ों का नुकसान झेल रही हैं जो ज़्यादा दिन तक नहीं चल सकता। दूसरी ओर जब पेट्रोल डीजल सरकार के नियंत्रण में है ही नहीं, तो तेल कंपनियां दाम बढ़ाने के लिए सरकार का मुंह क्यों ताक रही हैं? ऐसे में इस तेल के खेल का क्या मतलब निकाला जाए, इस पर करेंगे चर्चा, लेकिन पहले देखिए ये रिपोर्ट।
आप इस बात पर बहस कर सकते हैं कि देश में गर्मी ने आम आदमी के पसीने ज्यादा छुड़ाए हैं या बढ़ती महंगाई के पारे ने। अप्रैल में रिटेल महंगाई दर के जो आंकड़े आए हैं वो 8 साल की सबसे ज्यादा महंगाई को दर्शाते हैं। ये हाल तब है जब बीते 36 महीनों में पेट्रोल और डीजल की कीमतों का मीटर ठंडा पड़ा है, लेकिन जिस दिन ये मीटर दोबारा चल पड़ेगा उस दिन महंगाई आसमान को फाड़ते हुए निकल जाएगी। शायद सरकार ने बढ़ती महंगाई को देखते हुए ही तेल मार्केटिंग कंपनियों की टोटी मरोड़ रखी है, जिससे तेल मार्केटिंग कंपनियों का बही खाता गड़बड़ा गया है। सूत्रों के हवाले से पता चला है कि तेल मार्केटिंग कंपनियों ने पेट्रोलियम मंत्रालय से संपर्क किया है और तुरंत मामले में दखल देने को कहा है। 36 दिनों से दाम नहीं बदले हैं, जिससे तेल मार्केटिंग कंपनियों को 1 लीटर पेट्रोल पर 10 रुपए का घाटा हो रहा है, जबकि डीजल पर यह घाटा 25 रुपए प्रति लीटर है। तेल मार्केटिंग कंपनियों ने केंद्र सरकार के अनौपचारिक निर्देशों के चलते कीमतें थाम रखी हैं, जिससे उसकी मुश्किलें बढ़ रही हैं।
सूत्रों का कहना है कि पेट्रोलियम मंत्रालय भी तेल मार्केटिंग कंपनियों का दर्द समझता है और ये चाहता है कि तेल कीमतों की समीक्षा रोजाना होनी चाहिए। साथ ही पेट्रोलियम मंत्रालय ये भी चाहता है कि कोई ऐसा रास्ता निकाला जाए जिससे उपभोक्ताओं को राहत मिले। केंद्र सरकार को एक्साइज और राज्यों को वैट में कटौती करनी चाहिए, क्योंकि कीमतों को लंबे समय तक स्थिर रखना तेल मार्केटिंग कंपनियों की सेहत के लिए ठीक नहीं है। पेट्रोलियम मंत्रालय ने मामले में तुरंत दखल देने के लिए वित्त मंत्रालय से संपर्क भी किया है। अभी राजस्थान, कर्नाटक और मध्य प्रदेश ऐसे राज्य हैं जो 33 से 36% तक वैट वसूलते हैं। लेकिन इस बीच बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि जब पेट्रोल और डीजल डीरेगुलेट है, यानी सरकार का इनकी कीमतों को रेगुलेट करने से कोई लेना देना नहीं है, तो फिर ये महीनों महीनों कैसे स्थिर रह सकती हैं? सरकार से भी जब ये सवाल पूछा जाता है तो वो साफ कहती हैं कि पेट्रोल डीजल के दाम अंतर्राष्ट्रीय क्रूड कीमतों पर निर्भर हैं। तो फिर पिछले साल 5 राज्यों में चुनाव के दौरान 137 दिनों तक कैसे पेट्रोल डीजल के दाम स्थिर रहे और अब 36 दिनों से कीमतें क्यों नहीं बदली? तो क्या ये मान लिया जाए कि डीरेगुलेशन सिर्फ नाम का है, पर्दे के पीछे पेट्रोल डीजल को रेगुलेट करने का बटन अभी भी सरकार के ही पास है? Akash Priyadarshi, ET now Swadesh.
चलिए इस पर और बातचीत करने के लिए हमारे साथ नरेंद्र तनेजा जुड़ गए हैं, जो कि ऑयल एक्सपर्ट हैं। नरेंद्र सर, एक जो सवाल है वो ये है कि अगर ये पूरा Market डीरेगुलेटेड है तो OMCs को ज़रूरत क्यों है जाने की सरकार के पास और सरकार से एक इजाज़त लेने की, क्योंकि जो डीरेगुलेटेड Market है तो ये थोड़ा सा समझ नहीं है कि पीछे से तार अभी भी जुड़े हुए हैं।
नहीं, जाहिर है अब पेट्रोल डीजल दोनों डी कंट्रोल्ड कमोडिटीज हैं। 2010 में आपको पता है पेट्रोल डी कंट्रोल्ड हुआ और 2014 में डीजल डी कंट्रोल हुआ। डी कंट्रोल का मतलब यह है कि वो सब बाजार के हवाले है, तो फिर सरकार का तो उसमें कोई भूमिका होती नहीं है। तो ये OMC जो तीनों कंपनियां हैं बड़ी बड़ी, और उसमें प्राइवेट सेक्टर की भी आप शामिल कर लें, तो मुझे तो समझ में नहीं आता जब डी कंट्रोल कमोडिटीज है तो सरकार बीच में कहां से आ गई। वो कैबिनेट का डिसीजन था कि जुलाई 2010 में कैबिनेट का फैसला था कि पेट्रोल को डी कंट्रोल करो और डीजल को डी कंट्रोल करो। डीजल 2014 में हुआ, पेट्रोल तुरंत हो गया था जुलाई 2010 में। जब ये कैबिनेट का फैसला भारत सरकार के, तो फिर उसके बाद इन कंपनीज को इधर उधर देखना नहीं चाहिए कायदे में।
अच्छा, एक और बात जो आ जाती है नरेंद्र सर, जो आपने बड़ी सही बात कही, क्या होता है कि देखिए जो उपभोक्ता है वो तो ये देख रहा है कि अच्छा देखिए चुनाव से पहले नहीं बढ़े थे, अब बढ़ गए, अभी कुछ दिन पहले बढ़े, अब महंगाई हुई है तो 36 दाम नहीं बढ़े। इससे क्या और थोड़ा सा चाहे कुछ दिन के लिए राहत मिलती है, लेकिन एक बार उपभोक्ता के मन में भी एक शक आता है कि देखिए यहाँ पे एक वेस्टेड इंटरेस्ट है पीछे। तो क्या आपको लगता है कि ये जो एक समय तक रोके रहती हैं ऑयल मार्केटिंग कंपनी और फिर झटके में एक साथ खोलती हैं, जब 9-9 दिन, 10-10 दिन, 11-11 दिन आप देखते हैं कि हर रोज़ वो तिनका तिनका करके बूंद बूंद करके दाम बढ़ते हैं, उससे थोड़ी सी और जो ट्रस्ट है उपभोक्ता का वो कम होता है?
नहीं, बिल्कुल सही बात है, ट्रस्ट डेफिसिट आज की तारीख में है। देखिए, हमको ये समझना होगा भारत के अंदर कि भारत की अर्थव्यवस्था तेल की अर्थव्यवस्था है। पेट्रोल और डीजल बहुत अहम कमोडिटीज हैं, एक आम आदमी के लिए, मध्य वर्ग के लिए और उद्योगपति और बिजनेस के लिए तो है ही है। तो ऐसे में, और जब ऐसे में ये बहुत, और आने वाले लंबे समय तक पेट्रोल डीजल की कीमतें बढ़ने वाली है, घटने वाली नहीं है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे 2040, 2024, 2025, तो पेट्रोल डीजल की कीमतें बढ़ेगी। और मुझे लगता है कि ये सरकार के लिए अच्छा होगा कि सरकार खुल करके पारदर्शी तरीके से जनता को और उपभोक्ता को कहे कि भाई हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है, हमने डीकंट्रोल कर दिया, इसको डीपॉलिटिसाइज करिए। सरकार को हट जाना चाहिए, सरकार के हित में। किसी भी राजनीतिक दल की सरकार हो, केंद्र में या प्रदेशों में राज्य सरकार, सरकारें किसी भी राजनीतिक दलों, केंद्र में भी राज्यों को उनसे इससे हट जाना चाहिए। ये सीधा सीधा कंपनी, चाहे वो सरकारी या प्राइवेट, और उपभोक्ता के बीच का संवाद होना चाहिए, व्यवसाय होना चाहिए और ट्रैफिक होना चाहिए। इसमें सरकार का ही फायदा है। अब जो स्थिति बनी हुई है जहां ट्रस्ट डेफिसिट है तो उपभोक्ता कहता है भाई इलेक्शन आते हैं तो आप रोक देते हो, आप यूक्रेन में हो गया तो बढ़ गया, फिर तो ये इसका ट्रस्ट डेफिसिट हो गया। कुल मिला के आम उपभोक्ता ये मानने को तैयार ही नहीं है कि पेट्रोल और डीजल डी कंट्रोल कमोडिटीज है, कि सरकार बाजार के हवाले हैं, सरकार का उस लेना देना नहीं है, जबकि हकीकत यह है कानूनी रूप से वो बाजार के हवाले हैं। तो अब उपभोक्ता सोचता है नहीं सरकार सब कुछ करती है, तो इससे फिर ट्रस्ट डेफिसिट आ रहा है। इससे नुकसान किसका हो रहा है? नुकसान सरकार का हो रहा है और नुकसान आम उपभोक्ता का हो रहा है। मुझे लगता है देखते हुए कि जिस तरह का भविष्य दिख रहा है कि आने वाले समय में पेट्रोल डीजल की कीमतें बढ़ने वाली हैं और बहुत ज्यादा राहत सरकारें दे नहीं पाएंगी, चाहे राजनीतिक राज्य की हो या केंद्र की हो। ऐसी स्थिति में आवश्यक है कि सरकारें हट जाएं और सीधा संवाद उपभोक्ता और कंपनियों को करना है। जो कहना है कंपनियां बोलें, कीमत बढ़ानी है कंपनी बढ़ाए, कीमत घटानी है कंपनी बढ़ाए। अगर जिससे उपभोक्ता को शिकायत हो तो कंपनी से हो, और कंपनी को कहे कि भाई क्यों नहीं सस्ता कर रहे हैं, बाजार में सस्ता हो गया, तो उनका गुस्सा, उनकी नाराजगी, उनके प्रश्न चिन्ह सब कंपनियों की तरफ जाने चाहिए। आज सब सरकार की तरफ जाते हैं।
सर आखिरी सवाल आपसे एक लेना चाहूँगा, मेरे पास समय थोड़ा कम है लेकिन ये सवाल तभी आपसे लूँगा कि जिस हिसाब से अभी हमें खबरें आ रही हैं कि ऑयल मार्केटिंग कंपनीज का तो बहुत नुकसान हो रहा है, 36 दिन से दाम नहीं बढ़े हैं, मतलब कि अब फिर से कभी ना कभी तो ये कंपनियां बढ़ाएंगी, मतलब अभी भी तेल के दाम और बढ़ने की उम्मीद है। क्या ये आंकड़ा जो है, ये जो पारा है, ये और बढ़ सकता है आगे?
देखिए, जो कंपनियों ने, मैंने सुना है पिछले 24 घंटे में दावा किया हमको इतना घाटा हो रहा है, इतना घाटा हो रहा है। पहली बात तो मैं पूरे आंकड़े से सहमत नहीं हूं, मुझे नहीं लगता इतना घाटा हो रहा है। और अगर मान लिया हो भी रहा है तो किसको सुना रहे हैं, दोषी तो खुद ही है।
भाई तो डीकंट्रोल्ड है, आप ठीक तरह मैनेज क्यों नहीं कर रहे हैं, सरकार से संवाद ठीक क्यों नहीं कर रहे हैं? और दूसरी बात यह है कि मुझे ऐसा लगता है, मेरा अपने व्यक्तिगत विचार में, कि अब केंद्र सरकार को एक्साइज को थोड़ा घटाना चाहिए और राज्य सरकारों को भी केंद्र को कहना चाहिए अपने टैक्सेस घटाओ। मुझे लगता है आम उपभोक्ता ने काफी सह लिया, अब आम उपभोक्ता, और देखिए महंगाई कहाँ पहुंच रही है आप देख ही रहे हैं, तो इसलिए एक्साइज को थोड़ा कम करिए। राज्य सरकारें चाहे किसी भी राजनीति अपने टैक्सेस को कम करें, आम आदमी को राहत देने के साथ साथ जो महंगाई बढ़ रही है इसको राहत दीजिए। अच्छा अर्थशास्त्र होगा अगर एक्साइज घटा दो, अच्छा अर्थशास्त्र होगा अगर आप राज्य सरकारें अपने टैक्सेस घटाएं और कंपनियां अपने को एफिशिएंटली मैनेज करें और संवाद करें और अपने को एसर्ट करें कि ये डीकंट्रोल कमोडिटी है और ये हमारा हक है और हमारी नीति होनी चाहिए।
जी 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 नरेंद्र सर, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसी खबर पे हमारे साथ प्रकाश प्रियदर्शी भी जुड़ चुके हैं। प्रकाश, आपसे एक ही सवाल ले पाऊंगा, लेकिन सवाल ये है कि इस समय ऑयल मार्केटिंग कंपनियां क्या कह रही हैं और इससे क्या माना जाए, क्योंकि दाम तो काफ़ी समय से बढ़ ही रहे थे, अभी पिछले 30-36 दिनों से नहीं बढ़ रहे थे, पर क्या अब ये माना जाए, क्योंकि ऑयल मार्केटिंग कंपनीज ने इस तरीके की बातें करी हैं कि अभी दाम और आगे बढ़ने वाले हैं?
देखिए, ओएमसीज के लिए स्थिति ये है कि तकनीकी रूप से सरकार ये कहती है और कह भी रही है और आधिकारिक रूप से इसकी घोषणा भी हो चुकी है कि पेट्रोल डीजल के प्राइसेस डीरेगुलेटेड हैं। बट सवाल ये है कि अनसीन रेगुलेशन तो है, कंपनियों का घाटा बढ़ता जा रहा है, दबाव उनके ऊपर है। तीनों ही कंपनियां लिस्टेड हैं, ऑयल मार्केटिंग कंपनीज की बात कर लीजिए, शेयर होल्डर्स के लिए भी उनकी अपनी जिम्मेदारी है। ऐसे में, ऐसे समय में जब ऑल टाइम हाई पे प्राइसेस हैं और ओएमसीज का घाटा भी बढ़ रहा है, तो फिर बीच का रास्ता क्या होगा? जब जैसा कि हमें सोर्स बता रहे हैं, जो हमारे सोर्स है पेट्रोलियम मिनिस्ट्री के अंदर, वो कह रहे हैं कि ये सस्टेनेबल मॉडल नहीं है कि आप कंपनीज को कुछ कुछ समय के बाद कह दें कि प्राइसेस में बढ़ोतरी रोक दो, तो ये लंबे समय तक नहीं चल सकता है। लिहाजा बीच का रास्ता निकालना बेहद जरूरी है। और वो बीच का रास्ता क्या होगा? मौजूदा परिदृश्य में राज्य सरकारें इस बात को लेकर तैयार नहीं है कि पेट्रोल डीजल को जीएसटी के दायरे में लाई जाए। तो बीच का रास्ता क्या होगा कि एक्साइज ड्यूटी में कटौती करनी पड़ेगी। राज्य सरकारों को इस बात के लिए तैयार करना पड़ेगा कि वो वैट में कटौती करें। फिर यही फिलहाल त्वरित, जिसको हम कहते हैं कि इंस्टेंट रिलीफ, यही है कि तुरंत आप टैक्सेस में कमी करिए, अदरवाइज दूसरा कोई वे आउट नहीं है जिससे कि कंज्यूमर को तुरंत राहत दी जाए। डीजल की जहां तक बात है, जो हमारी रिपोर्ट में आपने अपने दर्शकों को, हमारे दर्शकों को दिखाया होगा, डीजल की कीमतें, डीजल पे जो लॉस है पर लीटर वो 25 रुपए के करीब पहुंच गया है। हैरानी हो रही होगी कि इतना बड़ा गैप कैसे हो सकता है, पेट्रोल पर 10 रुपए, डीजल पर 25 रुपए। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि जो एक्युमुलेशन है, जो पहले से होता आया था, उसको OMCs ने कंप्लीटली पास ऑन नहीं किया और डिमांड जो है डीजल की वो कम है पेट्रोल के मुकाबले, अभी भी ये प्री पेंडेमिक लेवल तक नहीं पहुंचा है, इसकी वजह से भी ये घाटा बढ़ रहा है। और इस वक्त सरकार ये रिस्क नहीं ले सकती है कि OMCs diesel में बढ़ोतरी करें, क्योंकि इससे महंगाई बढ़ने का खतरा और बढ़ जाएगा। तो ये एक तरीके का ऐसा सिचुएशन है इस वक्त कि आगे कुआं पीछे खाई वाली बात है और इसमें सब कुछ अब सरकार के ऊपर निर्भर है कि वो टैक्सेस में कटौती करे।
जी जी प्रकाश जी जी,
फिलहाल यही एक उपाय है।
बहुत बहुत शुक्रिया प्रकाश हमारे साथ जुड़ने के लिए। देखिए, दो चीज़ों की बात है, पहले तो दाम थोड़े कम हो कैसे भी हो, और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है पारदर्शिता, ट्रांसपेरेंसी आए कि क्या सरकार कंट्रोल कर रही है या OMCs control कर रही है, वरना तो विश्वास नहीं बनेगा।
ग्रीन हाउस इफेक्ट की वजह से धरती लगातार गर्म हो रही है और बढ़ते तापमान के साथ सूखे का कहर भी बढ़ता जा रहा है। सूखे में सिर्फ खेती और पर्यावरण संतुलन डगमगाने का खतरा नहीं है, सूखे का असर जीडीपी पर भी पड़ रहा है। कितनी प्रभावित हुई है जीडीपी, कितना हुआ है सूखे का असर, इसी पर देखिए हमारा स्पेशल सेगमेंट।
सूखा अंग्रेजी में ड्रॉट कहते हैं, जैसा इसका नाम है उतनी ही कम दिलचस्पी लोगों की इस टॉपिक पर है, जबकि असलियत यह है कि सूखा एक ऐसी त्रासदी है जो धीरे धीरे पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले रही है। United Nations Convention to Combat Desertification UNCCD की रिपोर्ट हाल ही रिलीज़ हुई है, जिसमें जो दावे किए गए हैं वो काफ़ी गंभीर हैं, चौंका देने वाले हैं। और सूखा सिर्फ पानी की समस्या नहीं है, बल्कि ये किसी भी देश की इकॉनमी को सोखने की ताकत रखता है। सूखे की समस्या से देश का किसान, मजदूर और आम लोग सभी परेशान होते हैं। अगर फिर भी आपको लगता है कि सूखा कोई समस्या नहीं है तो पहले रिपोर्ट देखिए और इसके बाद हम उस पर चर्चा करेंगे।
सूखे की समस्या देश की नहीं दुनिया की भी और पानी की समस्या भी दोनों की है। मगर ये दिक्कत न तो दूर हो रही है और न ही घटने का नाम ले रही है। एक रिपोर्ट के मुताबिक 1997 के बाद देश में सूखा संभावित क्षेत्र 57% बढ़ा है, जिसके चलते हर साल देश के लगभग 5 करोड़ लोग सूखे से प्रभावित हो रहे हैं। वहीं रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि 1998 से लेकर 2017 तक इन 10 सालों में गंभीर सूखे के चलते देश की जीडीपी में 2.5% कमी आई है।
पिछले साल इसरो की रिपोर्ट में अनुमान लगाया गया था कि 2018 से 19 के दौरान भारत में लगभग 9.785 करोड़ हेक्टेयर जमीन सूखाग्रस्त हुई, जो कि देश की भूमि का लगभग 30% है, जिसके चलते छत्तीसगढ़, झारखंड और उड़ीसा के किसानों को हर साल 40 करोड़ डॉलर के करीब नुकसान होता है। वहीं हैरानी की बात तो ये है कि इन तीन राज्यों में गरीबी रेखा से ऊपर रहने वाले करीब 1.3 करोड़ लोग सूखे के कारण हुए आर्थिक नुकसान के चलते गरीबी रेखा से नीचे चले गए। ये सूखा ही है जो देश की इकोनॉमी को कमजोर भी कर रहा है और लोगों को गरीबी रेखा से ऊपर भी उठने नहीं दे रहा है। वहीं ये सूखा खेत और जमीन को ही नहीं, इंसान पर भी भारी पड़ रहा है। आज भारत में तो पीने की पानी की परेशानियां भी कम नहीं है। हाल ये है कि महिलाएं अपनी कुल कैलोरीज का 40% हिस्सा पानी लाने में खर्च कर देती हैं। वहीं नीति आयोग भी कह चुका है कि भारत अपने इतिहास में सबसे खराब जल संकट का सामना कर रहा है और हालात गंभीर नहीं हो इसके लिए जल संसाधनों के तत्काल और बेहतर प्रबंधन की जरूरत है। उनके मुताबिक देश में साफ पानी न मिलने के चलते 2 लाख लोगों की मौत हो जाती है और अगर हालात यही रहे तो आंकड़ा और भी बढ़ सकता है। दुनिया के नजरिए से देखें तो साल 2000 के बाद से ही पूरी दुनिया में सूखे का पड़ना और उसका बढ़ना शुरू हो गया था। वजह कई थी, उनमें से एक बड़ी वजह थी कुदरत का कहर, जिनमें से 15% सूखा प्राकृतिक आपदाओं का हिस्सा है, जिसके चलते 1970 से 2019 के दौरान लगभग 6,50,000 लोगों की जानें गई हैं, जबकि पिछली सदी में सूखे के चलते 1 करोड़ से ज्यादा लोगों को मौत का शिकार बनना पड़ा। वहीं एक रिपोर्ट के मुताबिक 2019-20 में सूखे ने 1.4 अरब लोगों के जीवन को प्रभावित किया और अगले 8 सालों में यानी साल 2030 तक सूखे के चलते दुनिया भर में 70 करोड़ लोग भी स्थापित हो जाएंगे। सूखे के साथ ही पानी की समस्या का युग शुरू हो चुका है। UNCCD के मुताबिक 2022 में 2.3 अरब से ज्यादा लोगों को पानी के लिए संघर्ष करना पड़ा और उनका आकलन है कि 2050 तक सूखा दुनिया की 2/3 आबादी को प्रभावित करेगा। अनुमान है कि तब 4.8 अरब से लेकर 5.7 अरब लोग ऐसे क्षेत्रों में होंगे जो साल में कम से कम एक महीने के लिए पानी की कमी का शिकार बनेगा। फिलहाल 3.6 अरब लोग हर साल कम से कम एक महीने ये स्थिति झेलते हैं। ET now Swadesh.
चलिए इस पर और बातचीत करने के लिए हमारे साथ पंकज कपूर जो कि एनवायरमेंटलिस्ट हैं वो जुड़ गए हैं और प्रोफेसर विवेक सिंह जो कि अर्थशास्त्री हैं वो जुड़ गए हैं। पंकज, आपसे मेरा पहला सवाल होगा, दरअसल दिल्ली बम्बई में जब लोग घर खरीदते हैं ना तो पहले कहते हैं 24 our water supply है क्या? ये सवाल लेके हमारे घरों पे अभी तो पानी आ रहा है, लेकिन इस बात का ना एहसास है और ना अंदाज़ा है कि कितनी जल्दी ये दिक्कत जो है वो हर इंसान के घर पर पहुंचने वाली है। मैं चाहता हूं कि आप हमारे दर्शकों को एक रियलिटी चेक दें कि ये जो दिक्कत है वो कितनी बड़ी है।
पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि अभी आपने अपने इंट्रो में कहा, एक वर्ड इस्तेमाल किया कि ये कुदरत का कहर, तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये कुदरत का कहर नहीं है। पिछले 50 वर्षों से विकसित और विकासशील देश अपने विकास के लिए जो रफ्तार इन्होंने बनाया है और इस रफ्तार में जो इनको प्रकृति के साथ इनका जो समन्वय होना चाहिए था ना, वो इतना ज्यादा बिगड़ा हुआ है कि आज हम इस स्थिति में पहुंचे हैं। तो ये कुदरत का कहर नहीं है, ये मानव निर्मित कहर है जो आहिस्ते आहिस्ते हमें ऐसे कगार पर लेके जा रहा है जहां पर हमारे पास में सॉल्यूशन नाम की कोई चीज नहीं होगी, क्योंकि हम पानी बना नहीं सकते, हम नदियां बहा नहीं सकते, क्योंकि हमारा ग्राउंड वाटर, हमारा ग्लेशियर्स सभी कुछ प्रभावित हो रहा है और पूरे विश्व में हो रहा है। हमारे देश में भी वाटर को लेकर के फोर्स्ड माइग्रेशन शुरू हो चुका है। अगर आप सीरिया या दूसरे अन्य अफ्रीकी या अमेरिकी देशों के बारे में भी बात करें तो वहां भी बहुत सारी कंट्रियों का मैं नाम ले सकता हूं जहां पर कि सिर्फ उनका जो फोर्स माइग्रेशन है वो वाटर की वजह से है। तो जाहिर सी बात है कि हम बहुत ही क्रूशियल टाइम पे खड़े हो रहे हैं। इसका समाधान ढूंढने से पहले हमें अपने तमाम व्यवहारों में परिवर्तन के लिए अपना मन, दिमाग और सरकार की तैयारी की जरूरत है, तभी मुझे कुछ इसमें बदलाव नजर आएगा।
चलिए प्रोफेसर विवेक सिंह, आपके पास आना चाहूँगा। देखिए, हमारा जो टॉपिक भी है वो कहता है इकोनॉमी का सूखा। सूखे से किस तरीके से इकोनॉमी पे फ़र्क पड़ रहा है, जो हमारी अर्थव्यवस्था है वो भी धीमे धीमे आप सोख ले रही है ये जो सूखा है, उस पर आप थोड़ा सा हमें बताएं कितना डायरेक्ट इम्पैक्ट है इसका, क्योंकि देखिए एक फोर्स माइग्रेशन की बात तो करी करी पंकज सर ने कि जब फोर्स माइग्रेशन होता है तो फिर जो रिसोर्सेज हैं वो और कम हो जाते हैं, लेकिन और किस तरीके के इम्पैक्ट देखने को मिलते हैं?
देखिए, बिल्कुल मैं आपकी बात से सहमत हूँ और बिल्कुल आपने ठीक कहा कि देखिए सूखा एक ऐसा है जो कि देश की आय हो या समाज के, देश की आय हो या समाज की आय हो या उनकी खुशी हो, उसको अगर कोई सोख लेता है या सुखा देता है उसको हम सूखा बोल सकते हैं। अब देखिए इसका सामाजिक पहलू भी है, इसका जो है राजनीतिक पहलू भी है और इसका जो है आर्थिक पहलू भी है। तो मैं आर्थिक पहलू पे भी आपने बोला मैं प्रकाश डालूंगा। देखिए पिछले लगभग 50 सालों में 125 बिलियन डॉलर की जो अर्थव्यवस्था की कमी आई है और उसका एक मुख्य कारण रहा है सूखा। तो सूखा का आर्थिक जो है प्रभाव पड़ता है और हम सब जानते हैं कि हमारे जो इकोनॉमी है वो अगर ठीक से चलनी है, जैसे कार को ठीक से चलना है तो उसके चारों जो पहिए हैं वो ठीक होने चाहिए, हमें ठीक से चलना है तो हमारे जो है दोनों पैर ठीक होने चाहिए। वैसे एक इकोनॉमी के जो पैर होते हैं जिसपे इकोनॉमी चलती है वो तीन पैरों पे आधारित है। एक सेक्टर है प्राइमरी सेक्टर, दूसरा है सेकेंडरी और तीसरा है सर्विस सेक्टर। उसमें प्राइमरी सेक्टर का अपना एक इम्पोर्टेंट रोल है और वो कहीं ना कहीं डिपेंड करता है कि आपके यहाँ पे अगर सूखा पड़ेगा तो उसका असर आपकी खेती पर पड़ेगा, आपके एग्रीकल्चर पे पड़ेगा और उसका असर आपकी जीडीपी पर पड़ना ही पड़ना है। तो देखिए, सूखा जो है उसका दोहरा मार होता है। एक तो मार होता है कि आपकी जीडीपी पूरी तरीके से प्रभावित होगी, जो कि हमने बताया कि 125 बिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था का नुकसान हो गया है। और मैं भारत की बात करूं, आपकी रिपोर्ट की बात करूं तो लगभग पिछले 20 सालों में, 1990 से अगर मैं आगे की बात करूं तो लगभग पिछले 30 सालों में 2 से 5% के बीच में जीडीपी जो हमारी रफ्तार जो कम रही है वो जो है सूखे की वजह से रही है। और कहीं ना कहीं पर कैपिटा जो
विवेक सर आपके पास लौट के आऊंगा मैं। एक सवाल पंकज सर से भी लेना चाहता हूँ। पंकज सर, कुछ समय पहले डेविड एटनबर्ग की एक डॉक्यूमेंट्री देखी थी मैंने नेटफ्लिक्स पे। उन्होंने कहा था कि हालात तो बहुत ख़राब हैं, लेकिन अभी भी इतने ख़राब नहीं हुए हैं कि बचाए ना जा सकें। आपका आकलन सूखे को लेकर, पानी की समस्या को लेकर क्या कहता है? हमने क्या वो खतरे की घंटी ऑलरेडी पार कर दी है, और अगर हमें अब यहाँ से हालात को बेहतर करना है तो हमें क्या कदम उठाने होंगे?
विश्व स्तर पर वैज्ञानिकों ने जो चिंता जताई है उसके हिसाब से आपने जो शब्द कहा इसमें सिर्फ दो ही शब्द और नए जोड़े जा सकते हैं। एक, खतरे की घंटी हम पार करने के कगार पे हैं, और दूसरा कि अगर कोई दूसरा कोई विश्व युद्ध अगर अब हो सकता है तो वो है पानी को लेकर के, क्योंकि पानी के बिना ना जीवन संभव है, ना आर्थिक व्यवस्था में कोई बड़ा बदलाव संभव है, ना इंडस्ट्री बचेगी, न जनजीवन बचेगा, न खेती होगी, क्योंकि ये सब कुछ जो कुछ भी है ना, वो सब कुछ जल पर ही आधारित है ना। और सबसे मजेदार बात ये है कि बारिश के पानी के यानी कि वाटर कंजर्वेशन को लेकर जितने तरह की प्राकृतिक या प्राचीन सुविधाएं या परंपराएं हमारे देश में थी ना, अगर आप बाकी विश्व के हालात को देखें ना, तो उनके यहाँ उस तरह के प्रयोजन या वैसी परंपरा वाटर कंजर्वेशन को लेकर नहीं रही है। मगर हम वो शहर के लोग जो लोग सूखे के बारे में जानते नहीं थे, सूखे के बारे में सिर्फ इतने जानते थे कि खेतों में सूखा पड़ता है, आज हर शहर में या खास करके महानगरों में, जिन दो महानगरों का आपने नाम लिया, दिल्ली या बॉम्बे, ये सब टैंकरों पर आधारित, या जब पानी नहीं आता है तो उनके यहाँ की हालत और हालात देखिए।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। हम अब भी नहीं चेते तो बहुत देर हो जाएगी। अच्छी बात कम से कम ये है कि शायद खतरे की घंटी अभी बजी नहीं है, हम थोड़ा सा उससे पहले हैं। समय रहते संभल जाएं तो शायद तक पानी बच जाएगा।
सूखे के कहर और बढ़ती गर्मी के असर के बाद अब इससे राहत देने वाली खबर। इस बार साउथ वेस्ट मानसून देश में जल्दी दस्तक देने जा रहा है। मौसम विभाग के मुताबिक 15 मई को अंडमान और निकोबार में मानसून की पहली बारिश के आसार हैं। आमतौर पर केरल में मानसून की शुरुआत 1 जून से होती है। मौसम विभाग ने बयान जारी कर इसकी जानकारी दी है कि साउथ वेस्ट मानसून के दक्षिण अंडमान और उससे सटे बंगाल की खाड़ी में आगे बढ़ने की संभावना है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले 5 दिनों में अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप और केरल में तेज हवाओं के साथ बारिश होने का अनुमान है। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बाकी बिजनेस वर्ल्ड की तमाम बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहिए ET now swadesh के साथ।